कहा जाता है कि अनुभवी व्यक्ति की बात मान लेने से लाभ होता है। प्रस्तुत कहानी में हम ऐसे अनुभवी हंस के बारे में पढ़ेंगे जिसकी बात ना मानने से उसके साथियों को नुकसान उठाना पड़ा। नमस्कार, मैं मिस Kanaklata Jha आज आप लोगों के सामने मेधा पुस्तक की कक्षा चार की चतुर हंस कहानी लेकर उपस्थित हुई हूँ। आइए कहानी की ओर बढ़ते हैं। जंगल में एक घना विशाल वृक्ष था। उस वृक्ष पर बहुत से हंस निवास करते थे। उनमें एक बूढ़ा हंस था जो अत्यंत चतुर और दूरदर्शी था। सब उसकी बात मानते थे और सम्मान भी करते थे। एक दिन बूढ़े हंस ने वृक्ष पर एक छोटी लता को लिपटे हुए देखा। इस पर उसने सभी हंसों को समझाया, इस लता को नष्ट कर दो, नहीं तो यह लता एक दिन हमारी मृत्यु का कारण बनेगी। इस पर एक युवा हंस हंसते हुए आश्चर्य से बोला, यह छोटी सी लता मृत्यु का कारण कैसे बन सकती है? बुद्धिमान हंस ने समझाया, आज देखने में यह लता छोटी लग रही है, लेकिन यही कुछ दिनों में ऊपर तक लिपटते हुए बढ़ जाएगी और वृक्ष पर चढ़ने के लिए सीढ़ी का काम करेगी। कोई भी शिकारी उसके सहारे चढ़कर हमें पकड़ सकता है। इस पर दूसरे हंस को विश्वास नहीं हुआ कि छोटी सी लता सीढ़ी कैसे बन सकती है। तभी तीसरे हंस ने कहा, तुम बूढ़े और चतुर जरूर हो, किंतु अपनी बुद्धि से हमें डराना चाहते हो। इस प्रकार किसी भी हंस ने बूढ़े हंस के सुझाव पर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि उनमें दूर की सोच नहीं थी। कुछ समय बीतने पर लता तने और डालों पर लिप, लिपटती हुई ऊपर तक आ पहुंची। जल्द ही लता सीढ़ी जैसी बन गई, जिस पे चढ़कर पेड़ के ऊपर तक कोई भी आसानी से आ सकता था। अब बूढ़े हंस की बात सच साबित हुई, लेकिन अब उस मजबूत लता को नष्ट करना किसी हंस के वश में नहीं था। एक दिन सभी हंस दाना चुगने बाहर गए थे। इस बीच अवसर पाकर एक बहेलिए ने पेड़ पर चढ़कर अपना जाल बिछा लिया। संध्या के समय सारे हंस पेड़ पर बसेरे के लिए लौटकर आए और पेड़ पर बिछे जाल में फंस गए।